हेलो गाइस तो आज उम्लोग बात करने वाले खत्रो की खिलाडी के कंटेस्टन्ट के बारे में खत्रो की खिलाडी की सुटिंग कैप टाउन पर स्टार्ट हो गई है और आज पार्ट टू की सुटिंग थी सबसे पहले कंटेस्टन्ट है शीफ ठाकडे शीप ठाकडे का जनम 9 सेप्टेंबर 1989 को अमडावती महारास्ट में हुआ था उनको असली पहचान बिग बॉस 15 से मिली लेकिन वो बिग बॉस मराथी के विनर रह चुके अब वो खत्रों के खिलाडी में नजर आने वाले हैं नेक्स्ट कंटेस्टेंट है अंजिली आनन्द का जनम 12 जुन 1992 को मुंबई में हुआ था उन्हें असली पहचान कुल्फी कुमार बाजे वाला मोटो बहु से मिली अब वो खत्रों के खिलाडी में नजर आने वाली है नेक्स्ट कंटेस्टेंट है अन्जुम फैक अन्जुम का जनम 12 सप्टेंबर 1989 को मुंबई महराष्ट में हुआ था उन्हें असली पहचान कुंडली भाग में मिली हां अन्जुम ने स्रिष्टी का रोल निभाया था नेक्स्ट कंटेस्टेंट है रूही चतुरवेदी रूही चतुरवेदी का जनम 27 अप्रिल 1993 को जैपूर में हुआ था रूही को पहचान कुंडली भाग से मिली जहां उन्होंने शरलेन का निगटिव रोल निभाया था सहजान का जनम 9 सेप्टेंबर 1994 को कोटा राजिस्थान में हुआ था उन्हें असली पहचान अली बाबा और जोधा अगवर से मिली नेक्स्ट कंटेस्टेंट है अर्चना गौतम अर्चना गौतम का जनम 1 सेप्टेंबर 1995 को मेरट में हुआ था अर्चना को असली पहचान बिग बॉस 15 से मिली चना गौतम एक पॉलिटीशियन भी है नेक्स्ट कंटेस्टेंट है अश्वरिया सर्मा अश्वरिया सर्मा का जनम 8 डिसंबर 1992 को MP में हुआ था उन्हें असली पहचान गुम है किसी के प्यार में मिली थी और उनकी हजबन का नाम नील भट है नेक्स्ट कंटेस्टेंट है अरजीत तनेजा जिनका जनम 10 नवंबर 1992 को देली में हुआ था उन्हें असली पहचान पुड़व के रोल में कुमकुम भाग में मिले थी और वो पेकाबु में भी नजर आये थे नेक्स्ट कंटेस्टेंट है संदोस मौफकीर संदोस का जनम 17 फेव 1995 को मोरक्को में हुआ था उन्हें असली पहचान इस पेच्विला औरोडिक से मिली नेक्स्ट कंटेस्टेंट है डेजी साह डेजी का जनम 25 एगस 1984 को बंबे में हुआ था डेजी ने ऐसे तो बहुत सारी मूवी किये उन्हें बहुत लोग जानते हैं बट हेट स्टोरी 3 से उन्हें बहुत ज़्यादा पहचान मिली थी नेक्स्ट कंटेस्टेंट है नायरा बेनर्जी नायरा बेनर्जी का जनम 14 माई 1987 को दारजिलिंग पस्चिम मंगाल में हुआ था उन्हें असली पहचान पिचाशनी और दिब द्रिष्टी जैसे शोशे मिली है नेक्स्ट कंटेस्टेंट है रोहित बोस रोय रोहित का जनम 2 अक्टूबर 1968 को नागपूर में हुआ था उईत रोय ने बहुत शारे शो और बहुत चाली मूवीज की है उन्हें असली पहचान स्वाभिमान सिरियल से मिली है नेक्स्ट और लास्ट कंटेस्टन का नाम है डिमो जिम्स डिमो का जनम 12 नम्बर 1991 को भोपाल में हुआ था वो एक फेमस सिंगर है आप इन में से किसको सपोर्ट कर रहे हैं ये मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा और मैं किस पे स्टोडी बनाओ ये भी मुझे जरूर बताना थैंक्स पर वोची हरी क्रिश्ना बाई बाई